Hey guys, how you hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video में हम बात करेंगे सिविल इंजीनियरिंग से Polytechnic करे या ना करे। बहुत सारे लोगों के क्वेरी, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन, तो मैंने कहा चलो रिजॉल्व करते हैं। और आप लोगों का माइंडसेट देखो, जो लोग सिविल इंजीनियरिंग करने जा रहे हैं शायद ये वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। और सिविल से इंजीनियरिंग करे या ना करे, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है। और इस पूरे video में आप लोगों को बताऊंगा कि सिविल इंजीनियरिंग से करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उससे पहले मैं बता दूं कि पहली बार आप चैनल पे आए नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में आप कमेंट भी अपना शेयर ज़रूर करिएगा। सबसे बड़ी बात मैं बताता हूँ, सिविल से Polytechnic करे या ना करे। देखो, सिविल इंजीनियरिंग को लोग मान रहे थे डेड हो गया, लेकिन आप कैसे मान सकते हो सिविल इंजीनियरिंग डेड हो गया? अरे भाई, स्कोप है ना सिविल इंजीनियरिंग का। आप ये मेरे को बताओ, चलो मोटी मोटा मैं पूछता हूँ आप लोगों से कि क्या बिल्डिंग बनना बंद हो गई, क्या घर बनना बंद हो गया, क्या शॉपिंग मॉल बनना बंद हो गया, क्या मतलब बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स बनना बंद हो गया, क्या टावर बनना बंद हो गया, सोसाइटीज़ बनना बंद हो गया? नहीं ना। तो मैं आपको बता दूं कि सिविल इंजीनियरिंग का स्कोप बस कोरोना तक ही डाउन था, लेकिन अब धीरे धीरे पिक पकड़ लिया गाइस। अब रियल एस्टेट की मार्केट अपने हाईएस्ट पॉइंट पे जा रही है। ये बात आपको समझनी पड़ेगी गाइस, नहीं समझोगे तो शायद चीज़ें वहाँ आपके लिए मुश्किल होंगी। वहाँ फिर आपको लगेगा कि नहीं मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। आपको स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। जब आप सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हो ना, सिविल इंजीनियरिंग में एक बड़ा बड़ा मस्त चीज़ है जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। सिविल इंजीनियरिंग जो लोग करते हैं ना, उनको डायरेक्टली जॉब बहुत कम ही कंपनियां देती हैं, मतलब दो परसेंट, चार परसेंट या पाँच परसेंट, क्योंकि उनको ना सिविल में प्रैक्टिकली बड़ा तगड़ा काम होता है। मान लो कि आपको डायरेक्टली कोई काम दे दिया गया किसी प्रोजेक्ट पे, पिलर बनाना है किसी बिल्डिंग का पिलर, जबकि आपको बेसिक आइडिया नहीं रहेगा कितना मटेरियल लगेगा, कितने एमएम की सरिया लगेगी, कितना ईंट लगेगा, क्या और मटेरियल यूज होता है, डायरेक्शन क्या होगा, पिलर कितने एंगल पे रहेगा, ये सारी इंफॉर्मेशन किसी इंजीनियर के अंडर में रह के आपको सीखना पड़ेगा। इसीलिए सिविल वालों, इंजीनियरिंग वाले परेशान होते हैं। जब वो पास आउट होते हैं तो उनको लगता है नहीं अब मैं डायरेक्टली जॉब करूंगा। आपको छः महीने से लेके एक साल एट लीस्ट किसी ना किसी के अंडर में रह के साइट वर्क सीखना पड़ेगा, ठीक है। चाहे वो आप डिजाइनिंग का पार्ट ले लो, चाहे आप कोई और पार्ट ले लो, डिजाइनिंग में भी आपको सीखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि डिजाइनिंग आसान है इसलिए आप कर ले जाओगे, डिजाइनिंग भी आपको सीखना पड़ेगा। तो it's up to you guys कि उसको आप कैसे यूटिलाइज करते हो, कैसे लेकर के जाते हो। सही तरीके से लेके जाते हो तो आपका करियर बहुत दूर तक जाएगा, और नहीं सही तरीके से लेके जाते हो तो कहीं ना कहीं आपका करियर बहुत ज़्यादा पीछे आ जाएगा। और उसके लिए कोई और रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आप ही हो। सिविल इंजीनियरिंग का स्कोप अच्छा खासा है, अगर आप सिविल इंजीनियरिंग लेते हो तो आने वाले टाइम में और स्कोप बढ़ेगा। बाय the way कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, कोई कोरोना जैसी बीमारी या कुछ और ना है, लेकिन चलो वो तो पार्ट ऑफ लाइफ है कि ये सब चीज़ें आती जाती रहेंगी। लेकिन हाँ, कंस्ट्रक्शन का काम इंडिया में और बढ़ेगा, ठीक है। मैं एक बात बोल दे रहा हूँ, अभी बोल दे रहा हूँ, क्योंकि जिस हिसाब से कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं, जिस हिसाब से चीज़ें चल रही हैं, जिस हिसाब से लोग मेट्रो सिटीज़ में शिफ्ट हो रहे हैं, जिस हिसाब से लोगों का नीड हो रहा है, उस हिसाब से मैं आपको बता दूं कंस्ट्रक्शन लाइन में आप जा सकते हो। और सिविल की मार्केट बहुत ही ब्रॉड होने वाली है, ऑलरेडी ब्रॉड है ही है, ऐसा नहीं कि सिविल की मार्केट बड़ी छोटी है, ब्रॉड बहुत ज़्यादा है सिविल की मार्केट। लेकिन उस मार्केट में आप स्टैंड कहाँ करते हो, आपका करियर कहाँ स्टैंड करता है, ये ज़्यादा मैटर करता है। तो मेरा काम था गाइज आपको बताना, मैंने दिया आपको बता। तो आप लोग बताइए क्या सिविल इंजीनियरिंग आप लोग लेकर के करेंगे या नहीं करेंगे, या सब लोग कंप्यूटर साइंस की तरफ ही भागेंगे। अब मेरा काम था आपको बताना। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर करियर में आपको प्रॉब्लम है, करियर आगे नहीं बढ़ रहा है, मेरे से बात करनी है, तो डायरेक्टली उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दिया, कमेंट में पिन कर दे रहा हूँ, आप लोग डायरेक्टली जाके मेरे से बात कर सकते हैं और करियर में जो भी प्रॉब्लम है उसका एक सॉल्यूशन ले सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए, दोस्तों के साथ व्हाट्सअप पे शेयर करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.